Hello friends, julikitchenhindi में आपका स्वागत है और आज हम बनाएंगे स्पेशल pyaz ke Pakode की रेसिपी। pyaz ke Pakode आपने बहुत ही खाया होगा, बहुत तरीके का खाया होगा, बट मैं जो टिप्स देने वाली हूँ आज आपको pyaz ke Pakode की रेसिपी में, तो ये शायद ही किसी ने आपको बताया होगा। तो रेसिपी को पूरा देखिए। चैनल पर नए आए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन है उसको ज़रूर हिट कर लीजिए। तो चलिए इस कुरकुरी बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट पकौड़े की रेसिपी को बिल्कुल ईजी तरीके से बनाना शुरू करते हैं फ्रेंड्स। सबसे पहले मैंने यहाँ पर एक कप चना दाल को चार से पाँच घंटे के लिए सोक करने के लिए छोड़ दिया था। तो यहाँ पर ये अच्छे से सोक हो चुका है, मैंने इसको अच्छे से वॉश भी कर लिया है। आप इसके जगह पे बेसन का भी यूज़ कर सकते हैं, बट एक बार आप चना दाल का ही यूज़ करके बनाना। तो यहाँ पर मैंने ग्राइंडर जार में इसको डाल दिया है और अब हम डालेंगे यहाँ पर लहसुन अदरक, ये सबसे मेन इंग्रेडिएंट है तो आप इसको ज़रूर डालना। साथ ही डालेंगे हम यहाँ पर तीन से चार ग्रीन चिली, ये भी आप ज़रूर डालना फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया और अब हम डालेंगे इसमें पानी। तो मैं पानी यहाँ पर थोड़ा थोड़ा डालूंगी ताकि बैटर हमारा गीला ना हो। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर एक थिक कंसिस्टेंसी का बैटर तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर इसको मैंने ग्राइंड कर लिया है। तो आप देख सकते हैं ये हमारी बैटर प्रिपेयर हो चुकी है। तो आपको जो बैटर की कंसिस्टेंसी है इस तरीके का चाहिए, आप देख सकते हैं। हल्की दरदरी ही हम ग्राइंड करेंगे इसको ताकि हमारा पकौड़ा जो है ना बहुत ही टेस्टी लगता है। हल्का दरदरा करके अगर आप बनाएंगे तो। तो ये हमारा बिल्कुल बैटर तैयार हो चुका है। तो इसको हम एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बॉल में ट्रांसफ़र कर लिया और अब हम डालेंगे यहाँ पर ग्रीन चिली कटी हुई। तीखा आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कटा हुआ प्याज डाल देंगे हम। तो यहाँ पर मैंने तीन प्याज को लंबे और पतली शेप में कट कर लिया है, तो आपको भी ऐसे ही कट करना है फ्रेंड्स। और अब हम डालेंगे स्वाद अनुसार नमक और अब हम डालेंगे यहाँ पर अजवाइन। तो मैंने यहाँ पर एक पिंच अजवाइन लिया है। और अब हम डालेंगे one fourth teaspoon red chilli flakes. मैंने ग्रीन चिली भी डाला है इसलिए मैंने यहाँ पर रेड चिली कम डाला है। वन फोर्थ टी स्पून डालेंगे टर्मरिक पाउडर। इन सबको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो अगर आपको कम तीखा चाहिए तो आप यहाँ पर स्किप कर सकते हैं रेड चिली फ्लेक्स को। और अगर चिली फ्लेक्स की रेसिपी आपको देखना है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप वहाँ पर उसको जाकर देख सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम चलते हैं पकौड़ा बनाने के प्रोसेस में। तो तेल को मैंने मीडियम गर्म किया है, बहुत ज़्यादा गर्म या बहुत कम गर्म नहीं चाहिए ऑयल। तो यहाँ पर मैं इसमें पकौड़े डाल देती हूँ। तो जिस भी शेप का पकौड़ा आपको बनाना है उस शेप का आप पकौड़ा ऑयल में डाल दें। तो यहाँ पर मैंने राउंड शेप का पकौड़ा बनाना स्टार्ट किया है। तो इस तरीके से पकौड़ा को मैं ऑयल में डाल देती हूँ। तो जितना भी पकौड़ा आ सके एक बार में आप उतना ही डालना, बहुत ज़्यादा या बहुत कम मत डालना। तो अकॉर्डिंग टू कढ़ाई आप देख लेना आपकी कढ़ाई में कितने पकौड़े आ रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने डाल दिया। बहुत ज़्यादा तेल को गर्म नहीं करना है, तेल को मीडियम गर्म ही रखना है और गैस का फ्लेम लो करेंगे। लो फ्लेम पर इसको हम फ्राई करेंगे पूरे प्रोसेस तक, क्योंकि हमें पकौड़ा क्रिस्पी चाहिए। तो अच्छे से पकौड़ा तभी फ्राई होगा जब आपका गैस का फ्लेम लो रहेगा। तो लो फ्लेम पर इसको हम पका लेते हैं गोल्डन ब्राउन होने तक। बीच बीच में इसको हम टर्न करते रहेंगे, दोनों चारों साइड से हम इसको अच्छे से पकाएंगे।
तो आप देख सकते हैं पकौड़े जो, पकौड़े का कलर जो है एक साइड से गोल्डन हो चुका है, तो इसको हम टर्न कर लेते हैं दूसरी साइड। तो यहाँ पर मैंने इसको दूसरी साइड अच्छे से टर्न कर लिया। तो इसी तरीके से टर्न करते हुए चारों साइड से हम पकौड़े को गोल्डन ब्राउन होने तक हम फ्राई कर लेते हैं। तो कंटिन्यू आपको इसी तरीके से टर्न करते रहना है ताकि आपका पकौड़ा जले ना। तो आपको इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है, गैस का फ्लेम लो रखना है। लो फ्लेम पर हम इसको अच्छे से फ्राई कर लेते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मेरे पकौड़े जो है वो चारों साइड से अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुका है फ्रेंड्स। तो अब मैं इसको निकाल लेती हूँ एक प्लेट में। आप इसको टिश्यू पेपर भी निकाल लीजिए ताकि जो इसका एक्सेस ऑयल है वो निकल जाए। तो यहाँ पर मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ फ्रेंड्स। तो इसी तरीके से आपको सारे पकौड़े बनाकर तैयार कर लेने हैं। प्रोसेस बिल्कुल सेम रहेगा। तो आप देख सकते हैं ये पकौड़ा बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी देखने से ही लग रहा है। तो अब हम इसको प्लेट में निकाल लेते हैं और दूसरे राउंड का पकौड़ा बनाना शुरू करते हैं। तो जैसे मैंने पहले बनाया था उसी तरीके से आप दूसरे राउंड का, तीसरे राउंड का जितने भी पकौड़े आपको बनाना है उतने पकौड़े आप इसको तलकर तैयार कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैं सारे पकौड़े को अच्छे से फ्राई कर लेती हूँ। तो ये हमारे गर्मा गर्म pyaj ke Pakode कुरकुरे वाली बिल्कुल तैयार हो चुकी है सर्व करने के लिए। आप इस pyaj ke Pakode की रेसिपी को एक बार मेरे तरीके से बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत बहुत पसंद आएगा, क्योंकि मैंने बिल्कुल डिफरेंट तरीके से बताया है आपको और बिल्कुल बनाने में आसान है। तो इसको जो बैचलर्स अगर देख रहे हैं मेरे वीडियो को, तो बैचलर्स इसको बिल्कुल आसानी से बनाकर खा सकते हैं। जब भी आपका मन करता है कुछ चटपटा खाने का, तो इसको स्नैक्स में आप ज़रूर बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए अपनी स्नैक्स को। और वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर कीजिए, मेरे चैनल पर नया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।